Hey guys, welcome back to another video, तो आज की टेक्नीज में आपका स्वागत है, पहली जोन्मीज आती है WhatsApp की तरफ से, यहाँ पर WhatsApp की तरफ से सबसे ज्यादा बुरी खबर यहाँ पर देखने को मिल रही है, WhatsApp में अभी ads देखने को मिलेंगे आपको हर जगा पर, यहाँ पर WhatsApp ने भी confirm कर दिया है, कि यह ads देखने को मिलेंगे आपको अपने WhatsApp अप पर, लेकिन आपको यहाँ पर WhatsApp चाट्स के अंदर आपको ads देखने को नहीं मिलेंगे, उसके अलवा आपको यहाँ पर हर जगा पर ads देखने को मिल सकते हैं, शायद यहाँ पर WhatsApp paid subscription भी लेके आ सकता है, जहाँ पर आपको ads या फिर फाल्तू के calls आपको spam calls वगिरा यहां पर देखने को नहीं मिलेंगे यह से पहले भी बहुत सारे law pass पहले भी हुए थे कि आपको जिसमें बोला गया था आपको unnecessary calls नहीं आएंगे लेकिन आज भी unnecessary calls मुझे आते हैं जितने भी टेलिकॉम company है उनको चितवनी भी दे जा लांच होगा compare to Redmi Note 13 Pro and Pro Plus जी हां यह phone IMDA और NBTC पर भी गया था same model नंबर इंडिया के भी अंदर list है Redmi Note 13 से compare करें तो दोनों में खास फरक नहीं है overall ठीक है phone, Redmi Note 13 Pro जो है वो बहुत ही अच्छे smartphone है क्यूंकि अच्छी price पर है, देखते है Redmi Note 13 की कि कितनी जल्दी और किस price में द improvements देखने को मिल जाएंगे इस sensor में, आपको Dual Pixel Pro भी यहां पर देखने को मिल जाएगा और HDR की technology को उन्होंने यहां पर improve कर दिया है बहुत ज्यादा अच्छी तरीके से, पर जो भी आपकी background वगेरा यहां पर show आती है camera में आपको उसमें ज्यादा improvement देखने को मिल सकते हैं, इस बार जो Samsung की 14-bit की technology है, उस पर यहां पर बनाया है यह processor, देखने हैं कि यह sensor किस phone में सबसे पहले आता है, next news निकल करकाती है यहां पर IQ की तरफ से, यहां पर IQ 12 और 12 Pro finally launch हो गया है चाइना में, और इंडिया में अगले महिने में हमको यह phone देखने को मिल सकता है, IQ 12 और 12 Pro दोनों में Snapdragon 8 Gen 3 processor होने वाला है, एक में flat display देखने को मिल जाएगा आपको, और दूसरे में आपको curve display देखने को मिल जाएगा, बाकी camera आपको दोनों में same देखने को मिल जाएगा, अगर battery की बात करें तो यहां पर यहां पर यह एक में आपको 5000 image की battery देखने को मिल सकता है, और यह इंडिया का पहला Snapdragon 8 Gen 3 processor का phone होने वाला है, देखते हैं, इंडिया में कब तक launch हो जाएगा, अगली जो news है, वो निकल कर आती है, OnePlus की तरफ से, यहां पर OnePlus का phone जो launch हुआ था, OnePlus Fold या फिर OnePlus Open के नाम से यह जो phone launch हुआ था, उसमें यहां पर आपको लंबी सी से, यहां पर Samsung S24 series को जो है, वो 17 January को यहां पर launch करने वाला है, यहां पर आपको बहुत सारे phone जो है, वो देखने को मिलेंगे, 17 January को यहां पर date बिल्कुल confirm हो चुकी है, आपको 17 January में यहां Samsung के जो S24 series जो phone है, वो देखने को मिल जाएंगे, बहुत सारे जो rumor से वो आ रहे है लेकिन let's see देखते हैं कि क्या होता है, launch के date में, बाकि design के बाद करें तो बिल्कुल same ही हो सकता है, क्या यह iPhone 15 series को टकर दे पाएगी, यह January में ही पता चलेगा, let's see देखते हैं, अगली news निकल कर आती है, यहां पर Realme की तरफ से, Realme UI 5 का आगर आप अप इंतजार कर रहे हो तो Realme GT Neo 3 और Neo 3 150 White में इसका पहला बीटा वर्जन आ चुका है, इंडिया के अंदर, और यह Android 14 पर बेस होगा, और इसका early access भी बहुत ही जल्दी शुरू होने वाला है, अगर आप यह दो phone यूज करते हो, तो यह access आपको मिल चुका होगा, next जियो news निकल कर रहे हैं, यहां में देखने को मिल सकता है, और यह भी बताया जा रहा है कि यह गेम काफी powerful होगा, कि यह गेम PS5, Xbox One और PC में ही आप खेल सकते हो, पुराने consoles में यह गेम नहीं चलने वाला है, और शायद आने भी नहीं वाला, ऐसा बताया जा रहा है, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते है अगले वीडियो में तब तक के लिए, बाबाई